Hello guys, welcome to VFIX Technology. आज हम सीखेंगे कि Tailwind CSS का यूज करके एक शानदार गुड लुकिंग Login form कैसे बनाएं विद इन फाइव मिनट्स। पाँच मिनट के अंदर पूरा coding पैटर्न दिखाऊंगा कैसे यूज करना है, और ये फॉर्म होने वाला है complete custom coded plus mobile phone responsive. Guys, मैं बहुत सारे केसेस में बूटस्ट्रैप यूज करता हूँ और पिछले कुछ अरसे से मैं Tailwind यूज कर रहा हूँ, और पर्सनली आपको बताऊं दोनों का एक्सपीरियंस शानदार है, लेकिन Tailwind में एक बहुत ही आपका स्ट्रॉन्ग हैंड मिलता है सुपर कस्टमाइजेशन का। इनिशियली मुझे लगा Tailwind थोड़ा सा टफ होगा, बट कुछ प्रोजेक्ट बनाने के बाद मैं इसको बहुत इजी पा रहा हूं। तो गाइज शुरू करते हैं। ये है एक रियल प्रोजेक्ट जो कि आउटपुट होगा, ऐसा दिखेगा। ये कुछ मोबाइल फ़ोन में ऐसा दिखेगा, छोटा सा है एक फॉर्म बस, बट शुरू करते हैं और बनाना। तो सबसे पहले गाइज ये एक रेडीमेड प्रोजेक्ट है, मैंने बना लिया है, तो मैं इसको डंप कर देता हूँ। Press back space and gone, ये ब्लैंक हो गया अब। तो रिकॉर्डिंग शुरू करते हैं जीरो से। तो गाइज सबसे पहले आप देखेंगे मैंने एक टेम्पलेट लिया है। अगर आप Tailwind के ऑफिशियल website पे आएंगे, let me open the official docs of the Tailwind. आपने Tailwind लिखना है, गूगल पे सर्च करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन होगा गेट स्टार्टेड, इस पे आपने क्लिक करना है। और फिलहाल हम यूज करेंगे सीडीएन, तो आप क्लिक कर सकते हैं प्ले सीडीएन। और ये एक बॉयलर टेम्पलेट है जिसमें सीडीएन लगा हुआ है। कॉपी करके इसको पेस्ट कर देते हैं और देखते हैं कैसा नजर आ रहा है। तो गाइस कुछ ये स्क्रीन आई है, हेलो वर्ल्ड करके लिखा है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ, एक फ्लेक्स क्लास लेता हूँ और फ्लेक्स को मैं बोलूँगा, फ्लेक्स के साथ साथ मैं एक बीजी ले लेता हूँ बैकग्राउंड, और इसमें मैं ग्रे हंड्रेड कर लेता हूँ ताकि एक अच्छा विजुअल लुक आए। इसके साथ साथ मैं लूंगा गाइज आइटम्स सेंटर, मैं वर्टिकली इसको बीच में लाना चाहता हूँ फॉर्म को। जस्टिफाई सेंटर, मैं इसको बिल्कुल हॉरिजॉन्टल भी सेंटर में चाहता हूँ। और लास्ट में मैं बोलूंगा एच स्क्रीन, जो इसकी विड्थ है वो फुल स्क्रीन हो जाए। इसके बाद गाइज मैं एक अंदर क्लास बना लेता हूँ जिसको मैं पैडिंग दूंगा चारों तरफ से चार, बॉर्डर दूंगा, बॉर्डर के बाद मुझे बॉर्डर मेंशन करना है कितना चाहिए, वन, और साथ में एक शेडो भी दे देता हूँ। और लास्ट इसमें एक बीजी वाइट करके हम कलर दे दें ताकि अलग से शाइन करे। गाइज अब शुरू करते हैं अपना कोड। मैं एक डिव बनाता हूँ, सबसे पहले एच वन लूंगा, एच वन के अंदर लिखूंगा साइन इन, और एच वन को कुछ क्लासेस दे देते हैं। इसको मैं दूंगा गाइज टेक्स्ट थ्री एक्सएल, फॉन्ट सेमी बोल्ड। एक बार देख लेते हैं कैसा नजर आ रहा है रियल टाइम में। परफेक्ट। एक छोटी सी चीज और, ऊपर हम अगर ऊपर वाले डिव पे अगर हम विड्थ देंगे तो अच्छा रहेगा। तो मैं एक क्लास यूज करता हूँ डब्ल्यू मीन्स विड्थ, और यहाँ पे मैं अपनी पिक्सल्स लिख सकता हूँ। Let's make it 350 pixels, और ये एक विड्थ आ गई, बहुत अच्छा। लेट्स मेक इट 330, बढ़िया। अब इस एच वन के नीचे मैं एक पी टैग लूंगा गाइज, और इसमें मैं लिख दूंगा sign in to start with your session. Typo को इग्नोर करना आप। ये देखिए ये भी आ गया। अब हम शुरुआत करते हैं अपना फॉर्म बनाना। इस डिव के नीचे एक दूसरा डिव बना लेते हैं जिसमें हमारा सारा फॉर्म का कोड आएगा, और मैं एक और डिव बना लेता हूँ और इसमें मैं दूंगा मार्जिन बॉटम 3, और इसके अंदर हम एक लेंगे लेबल गाइस। लेबल में मैं नाम रख लेता हूँ ईमेल, और इसके साथ साथ एक इनपुट टेक्स्ट लेंगे जिसमें मैं टाइप दे देता हूँ ईमेल, और क्लास कुछ सिंपल रहेंगे, डब्ल्यू फुल, यहाँ से शुरुआत कर देते हैं, मतलब विड्थ फुल 100% ले लेगा ये। मैं बोलूंगा बॉर्डर बॉर्डर 1 पी 1.5, चारों तरफ से डेढ़ की पैडिंग आ जाएगी। देखते हैं कैसा नजर आ रहा है गाइस। बहुत बढ़िया, शानदार लग रहा है। ये ईमेल थोड़ा चिपका हुआ है ऊपर वाले से, तो इस ऊपर वाले डिव पे एक मार्जिन दे देते हैं टॉप से, लेट्स से 3। परफेक्ट, ये अच्छा लग रहा है अब। तो गाइस एक और लेना है हमने डिव, इसके अंदर मैं लूंगा लेबल, और लेबल में यहाँ बोलते हैं पासवर्ड, और पासवर्ड के अंदर हम लेंगे एक इनपुट फील्ड और टाइप रहेगा इसका पासवर्ड। और इसके साथ साथ गाइज आपने इसमें क्लास देनी है सेम, डब्ल्यू फुल मतलब विड्थ फुल, बॉर्डर, बॉर्डर कितना देना है डैश वन, और पैडिंग चारों तरफ से 1.5। प्रीटी मच डन। ये देखिए ईमेल पासवर्ड, नीचे एक फॉरगॉट पासवर्ड का लिंक बना देते हैं इसके नीचे गाइज। मैं बोलूंगा, let me सी, ए टैग ले लेते हैं एक, और इसमें क्लासेस देता हूं मैं कि मार्जिन टॉप से 1, और इसके अंदर मैं बोलूंगा टेक्स्ट ब्लू 500, ये डेंसिटी है, ब्लू कलर होगा 500, उसकी डेंसिटी रहेगी, कितना हार्ड कलर होगा। Tailwind के अंदर 50 से लेके 900 तक है, जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे उतना कलर स्ट्रॉन्ग होता चला जाएगा। और इसको लिख देते हैं फॉरगॉट पासवर्ड। लेट्स सी, ये बहुत अच्छा लग रहा है गाइस। इसको थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ मैं डेंसिटी को, लेट्स मेक इट 600, अभी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। एक लास्ट फॉर्म ले लेता हूँ मैं डिव, इसमें मैं एम वाई कर दूंगा, ऊपर नीचे 3 की मार्जिन आ जाए, और लास्ट में एक बटन लेंगे, बटन टाइप सबमिट कर लेते हैं गाइस।
और क्लास में ले लेते हैं अगेन डब्ल्यू फुल मतलब width full, B G background colour blue 600 ले लेते हैं गाइस। और इसके अंदर लिखता हूं मैं सबमिट। अब एक एक करके चेंज दिखाऊंगा मैं आपको सिखाने के लिए। ये देखिए बटन आ गया, पैडिंग कम है तो चारों तरफ से पैडिंग ले लेते हैं, लेट्स से 2, पैडिंग आ गई। अब टेक्स्ट अंदर ब्लैक है तो बोलेंगे text white, let me show you, white हो गया। अब बटन को गोल कर देंगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। तो क्लास है guys rounded full and job is done. ये एक कंप्लीट वर्किंग फॉर्म है, विद इन 5 मिनट्स हमने क्रिएट कर दिया, एक यूनिक पेज हो गया। हमने कोई बॉयलर टेम्पलेट नहीं लिया बूटस्ट्रैप का या कुछ भी, और हमारा कस्टम कोड तैयार है। ये इतना शानदार है, ये हर तरीके के डिजाइन में काम करेगा। अगर मैं रिस्पॉन्सिव स्क्रीन में जाता हूँ, ये देखिए गाइस बहुत ही शानदार लग रहा है, प्यारा लग रहा है। और इसी तरीके के अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज सब्सक्राइब करें गाइस, साथ मिलकर सीखते हैं। बाकी किसी भाई का कोई क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, डाउट हो, फील फ्री मुझे कमेंट करें और मैं कोशिश करूंगा इस पूरे source code को डिस्क्रिप्शन में लगाने की। तो मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys, bye for now.